नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा एक्साइटिंग होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर साल Tech Mahindra में पूछे जाते हैं। दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा बेसिक क्वेश्चन है जो हर साल Tech Mahindra में पूछे जाते हैं। और दोस्तों ये सारी ब्रांचेस के लिए, आप भले कोई भी ब्रांच से हो, C S, E C, triple E, mechanical, civil. दोस्तों इसमें मेनली मैंने IT के क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं, लाइक सी एस ब्रांच के। अब आप में से बहुत जो जितने भी नॉन सी एस वाले हो ये सोच रहे हो हमारा देखने का क्या फायदा। भाई देखो, आप लोग अप्लाई कर रहे हो आईटी कंपनी के लिए और आईटी कंपनी के बहुत बेसिक क्वेश्चन है जो हर ब्रांच से पूछे जाएंगे। मेरा मेन जो एम है इस वीडियो का ये नॉन सीएस ब्रांच के स्टूडेंट के लिए, क्योंकि यार आप लोग बहुत कंफ्यूज रहते हो, आप लोग अपनी ब्रांच के क्वेश्चंस प्रिपेयर कर लेते हो बट आपको पता ही नहीं होता कि सीएस सीएस ब्रांच के क्या क्वेश्चन प्रिपेयर करने हैं। दोस्तों देखिए, Tech Mahindra का इंटरव्यू इतना डिफिकल्ट नहीं होता, बट जब भी मैंने सोचा कुछ क्वेश्चंस आपके साथ जरूर मैं डिस्कस करूं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले मैंने Tech Mahindra का interview experien डाल दिया, वो आपको बताना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें दोस्तों मैंने लास्ट ईयर के कैंडिडेट का है यशवीर का, जो कि सेलेक्ट हो गए थे Tech Mahindra में। दोस्तों आप ये interview experien भी देख सकते हो, आपको पता आइडिया लग जाएगा कि कैसे आपका इंटरव्यू होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Tech and Target को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों Tech and Target को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है, व्हाट इज जेडीबीसी? अगर तो, अगर दोस्तों अगर आपने अपने रिज्यूमे में भूल से जावा मेंशन कर दिया है तो यार कहीं ना बहुत सारे चांसेस बढ़ जाएंगे इस क्वेश्चन को पूछने के लिए। और दोस्तों बहुत लोग डिफरेंट डिफरेंट बनाते हैं प्रोजेक्ट्स जिसमें जेडीबीसी यूज करते हैं। तो दोस्तों जेडीबीसी यूज होता है, मैं आपको बता दूं जेडीबीसी होता क्या है। JDBC stands for Java Database Connectivity, which is a standard Java API for database independent connectivity between the Java programming language and a wide uh, range of database. दोस्तों जो लोग प्रोजेक्ट बनाते हैं जावा बेस, मींस जावा की जावा यूज करते हैं, वो लोग बहुत ज्यादा यूज करते हैं जेडीबीसी का। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है अगर आप कोई भी ब्रांच के हो और आपने जावा मेंशन किया है तो दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए तैयार रहिएगा। अगर आपने जावा मेंशन नहीं किया है तो अभी यार कर लीजिए, क्योंकि बहुत बेसिक क्वेश्चन हो जाता है जावा में से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do you mean by three N F in DBMS? दोस्तों ये भी बहुत ही ज्यादा कॉमन क्वेश्चन है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों इससे पहले आता है एक टू एन एफ और वन एन एफ, वो भी पूछा जाता है, बट मेनली प्रेफर करते हैं ये वाले, ये वाला एन एफ पूछने के लिए, that is three N F. Third normal form is a database schema design Approach for relational databases which uses normalizing principles to reduce the duplication of data, avoid data anomalies, ensure referential integrity and simplify data management. अब दोस्तों लास्ट की जो दो लाइन है वो बोलना इतना नेसेसरी नहीं होगा, इसको आप कोई भी अपनी सिंपल लैंग्वेज में भी बोल सकते हो। मैंने तो भाई सिंपल आपको एक आंसर आपके लिए लाकर रख दिया है जिससे आप इंटरव्यू में बोल सको, बट आप इसको और सिंपल लैंग्वेज में भी बोल सकते हो। दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा जाता है व्हाट इज नॉर्मलाइजेशन, उसका आप बोल सकते हो कि रिडंडेंसी रिमूव करने के लिए यूज करते हैं हम नॉर्मलाइजेशन, वो भी आप रेडी रहिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज अ पॉइंटर। भाई ये भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं हर क्वेश्चन में बोलने वाला हूँ इंपॉर्टेंट, क्योंकि यार ये मैं चुन चुन के 15 क्वेश्चंस कलेक्ट किए आपके लिए जो हर एक स्टूडेंट से पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन तो दोस्तों देखिए बहुत सारे हैं सीएस के लिए, अगर, अगर मैं अलग-अलग ब्रांच स्पेसिफाई करता हूं तो, बट ये क्वेश्चंस कुछ ऐसे हैं, आप कोई भी ब्रांच से हो आपसे क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। इसका आंसर है दोस्तों बहुत simple, a pointer is just the address of some location in memory. अब भाई आप में से कुछ ऐसे हैं कि भाई पॉइंटर को पता नहीं क्या बताते हैं, पॉइंटर ये डेफिनेशन नहीं बताएंगे, एग्जाम्पल देने लग जाएंगे। भाई जब आपसे सिंपल डेफिनेशन पूछी जाए तो प्लीज वन लाइन या टू लाइन में उस डेफिनेशन को बताकर खत्म कीजिए यार। नेक्स्ट है व्हाट इज अ डेटाबेस। अब आप में से बहुत लोग सोच रहे हैं यार ये क्या पूछ रहे हैं, इतने इजी इजी क्वेश्चन। भाई वीडियो को पॉज कर लो, अगर आप डेटाबेस की डेफिनेशन खुद बोल सको ना मैं मान जाऊंगा, क्योंकि बहुत लोग यार 80% होते हैं जो डेटाबेस की डेफिनेशन ही नहीं मालूम होती है। बहुत लोगों से डेटा पूछ लो भाई डेटा क्या होता है, सोच सोच के बोल देंगे भाई रोज टेबल्स ऐसे ऐसे बोल देंगे, भाई एग्जैक्ट डेफिनेशन किसी को नहीं पता, बट हाँ ठीक है डेटाबेस पूछा नहीं जाएगा बट पूछा जा सकता है। इसमें मैंने बहुत सारे लोगों से कॉन्टैक्ट किया, सबका यही था यार डेटाबेस, तो प्रिपेयर कर लीजिए दोस्तों, सिंपल आंसर देना है। Database is an organised collection of data so that it can be easily accessed and managed. बहुत सिंपल वे में दोस्तों आप आंसर कर सकते हो इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज डेडलॉक। भाई ओएस का ऑपरेटिंग सिस्टम का एक लौता क्वेश्चन, आप कोई भी कंपनी उठाकर ले आओ 6 लाख तक की, उसमें क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है। मतलब 6 लाख तक की कोई भी कंपनी हो यार, आप टीसीएस देख लो, कॉग्निजेंट देख लो, कैपजेमिनी देख लो, हर कोई कंपनी देख लो, कुछ स्टार्टअप्स देख लो, उसमें क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है। डेडलॉक होता क्या है, कभी-कभी आपसे एग्जाम्पल थोड़ा डीप चले जाते हैं, बट आपको डेडलॉक की डेफिनेशन पता होनी चाहिए, जो कि है deadlock is a situation where a set of processes are blocked because each process is holding a resource and waiting for another resource acquired by some other process. तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, बहुत ही सिंपल वे में आपको इसको आंसर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों व्हाट इज माइक्रो प्रोसेसर। ईसी और ट्रिपल ई वालों का एक लौता क्वेश्चन जो उनकी ब्रांच है सीएस वालों से पूछा जाता है। भाई सीएस वाले भी फर्स्ट ईयर में पढ़ लेते हैं माइक्रो प्रोसेसर के बारे में, इवन सेकंड ईयर में भी उनके पास सब्जेक्ट होता है, इवन उनकी लैब भी लगती है, बट ठीक है बाकी सिविल हो गया, मैकेनिकल हो गया, उनसे भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो प्रिपेयर रहिएगा, बहुत ही आसान तरीके से आपको आंसर करना है। Microprocessor is a controlling unit of a micro computer fabricated on a small chip Capable of performing ALU, that is arithmetic logical unit operations and communicating with the other devices connected to it. So बहुत ही सिंपल वे में इसको आंसर करना है। अगर आपको ऑलरेडी आता है फिर और सिंपल वे में आपको आंसर करना है तो अभी कर सकते हो। बट दोस्तों डेडलॉक की जो मैंने डेफिनेशन दी है परफेक्ट डेफिनेशन है भाई, यही डेफिनेशन दे देना, सच्ची बता रहा हूँ इंटरव्यू इंप्रेस होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what is the difference between C and C plus plus. भाई पता नहीं क्यों हम अपने रिज्यूमे में सी मेंशन ना भी करें ना, इंटरव्यूअर को पता नहीं क्यों लगता है कि बच्चे को सी आती ही आती होगी। ठीक है, मान लिया सी मदर लैंग्वेज होती है, सबको आती है, बट दोस्तों सी प्रिपेयर कर लीजिए यार, आपको पाइथन आती हो, बड़े सी बड़ी स्किल आती हो, but interviewer will like every time he stick to C, और सी के साथ वो कंपेयर कर लेता है C++ का। वेरी रेयर पाइथन और जावा का कंपेयर करे, बट C++ का कंपेयर कर लेता है, तो इसका डिफरेंस पूछा जा सकता है आपको। तो दोस्तों ये आंसर मैं डिस्प्ले नहीं कर रहा, लिंक गिवन इन डिस्क्रिप्शन में, आप डिस्क्रिप्शन में इसका आंसर दे सकते हो, वहां, वहां मैं लिंक दे दूंगा एक, तो आप उस आंसर के लिए भी प्रिपेयर रहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, व्हाट इज Primary Key। भाई ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीक्वल डीबीएमएस मेंशन कर रहे हो तो इस क्वेश्चन के लिए प्रिपेयर रहिए, और इनके साथ भी बहुत सारी चीजें हैं, बट प्रायोरिटी पर रहती है दोस्तों। What is Primary Key, simple way में आंसर करना है। A primary key is a field in a table which uniquely identifies each row record in a database table. दोस्तों यहां तक बोल दोगे चलेगा, मींस डेफिनेशन बोल दी। अगर ज्यादा इंटरव्यूअर एक्सपेक्ट कर रहा है फिर आपको अपनी साइड से उसको इंप्रेस करना है तो भाई ये और बोल देना, primary key must contain unique values, a primary key column can not have null values. भाई ये दोनों लाइन और बोल दी ना, इंटरव्यू मतलब आप बात बना दोगे, इंप्रेस कर दोगे, ये समझ लीजिए। पहली एक लाइन जो डेटाबेस टेबल तक है वहां तक बोलोगे सफिशिएंट है, बट मैं हमेशा बोलता हूं यार, अगर कोई चीज आती है, कोई चीज मालूम है तो चुप क्यों बैठे हो यार, बता दो ना इंटरव्यूअर को, हाँ भाई ये भी आता है, इंप्रेस करो यार जितना ज्यादा कर सकते हो। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले कुछ एचआर क्वेश्चन है जो आपके साथ डिस्कस करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। दोस्तों एक एचआर क्वेश्चन है, how to answer why should we hire you. बहुत ही ज्यादा एचआर में पूछा जाता है कि हम आपको हायर क्यों करें, और आप लोग चुप बैठ जाते हो भाई, मतलब आप क्या बहुत लोग चुप बैठ जाते हो कि कैसे आंसर करना है। तो प्लीज इस वीडियो को जरूर देखिए और जानिए कि इसका आंसर हमें कैसे करना है। और दोस्तों एक और है, दो एचआर क्वेश्चन और है, एचआर वो टेक्निकल में भी पूछ लिया जाता है। दोस्तों एक है, where do you see yourself in next in next five years. दोस्तों ten years, two years, three years पूछ लिया जाता है। और प्रिपेयर रहिए कि इसका आंसर भी कैसे करना है। दोस्तों इस वीडियो में मैंने टोटल फोर सैंपल आंसर्स दे रखे हैं, आप कोई भी आंसर बोलोगे ना इंटरव्यूअर इंप्रेस है। आप पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे किसी को भी मर्ज कर लीजिए, कुछ भी बोलिए, बट इसमें से जरूर बोलिए, क्योंकि अरे मैंने बहुत अच्छे से बनाई है आप सभी के लिए, प्लीज जाकर देखिए, आपका भी प्रिपरेशन हो रहा है। और दोस्तों एक क्वेश्चन और है जो आप सभी को मालूम होगा, मैं हर बार बताता हूँ, tell me something about yourself. दोस्तों इंट्रोडक्शन में क्वेश्चन पूछा जाता है और इसकी कुछ इंपॉर्टेंस है जो मैं मानता हूं कि मेरे अकॉर्डिंग इंटरव्यू का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है और इस क्वेश्चन को अगर आपने अच्छे से आंसर कर दिया तो यार 80 टू 90 परसेंट इंटरव्यूज जीत लिया आपने। क्योंकि हम में से यार tell me something about yourself में ना कुछ लोग तो स्टाइल मारने के लिए कुछ भी बोलते हैं, कुछ भी बोल रहे हैं, मतलब कुछ आता भी नहीं है, भाई हमें आता है सर, सर ये भी आता है, भाई सच्चाई बोल दो, भले ही दो लैंग्वेज है, एक लैंग्वेज आती है वो बोल दो, इंटरव्यूअर इंप्रेस हो जाएगा। बट नहीं भाई, हम तो पाँच छह से ज्यादा अब तक बोलेंगे नहीं, हम सेलेक्ट कैसे हो जाएंगे, पर मानते नहीं है भाई। तो इस क्वेश्चन को जरूर प्रिपेयर कर लीजिएगा, tell me something about yourself को। और एक और बात फिर से बता दूं, Tech Mahindra का मैंने interview experien डाल दिया है लास्ट ईयर के कैंडिडेट का, जो कि है यशवीर, जो सेलेक्ट भी हो चुके हैं, तो प्लीज इनका interview experien जल्दी से जाकर देखिए। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है what is Foreign Key. अब भाई ये समझ लो प्राइमरी और Foreign Key एक के साथ दूसरा चलता है, बहुत अच्छे दोस्त है। Primary Key पूछ रहे हैं तो इंटरव्यू प्यार से पूछ लेता है, बेटा Foreign Key भी बता दो। और हम में से कुछ ऐसे स्मार्ट होते हैं, बहुत लोग ऐसे होते हैं Primary Key में आंसर कर देते हैं, Foreign Key तो इंटरव्यू पूछ सोचने लग जाता है, भाई Primary Key में Foreign Key बता रहा है तो Foreign Key पूछ लेता हूँ, Foreign Key क्या होता है। और जैसे ही Foreign Key बोलता है हम कंफ्यूज, ओ भाई मैंने क्या, मैंने तो लास्ट आंसर गलत दे दिया, sir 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 sir, हम ऐसे हो जाते हैं कंफ्यूज। तो दोस्तों Foreign Key में भी सिंपल आंसर देना है, a foreign key is a key used to link two tables together, this is sometimes also called as a referencing key. भाई देखो पहली लाइन में खत्म आंसर, दूसरी लाइन बोलनी है इंप्रेस करने के लिए, तो ध्यान रखिए इंप्रेस करते रहिए भाई, हमें सेलेक्ट होना है, हमें उस समय नहीं देखना कि हम कितना रटके गए, कितना कुछ बोल रहे हैं। हमारा मेन एम होना चाहिए इंटरव्यू के वक्त इंटरव्यूअर को इंप्रेस करना और कुछ ऐसा जब यार देखो हम में से बहुत लोग होते हैं सारे आंसर नहीं दे पाते, बट जो आंसर दे रहे हो वो अच्छे से दो, उससे इंप्रेस, इंप्रेशन अपना क्रिएट कर दो दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज सुपर की। बहुत रेयर पूछा जाता है बट पूछ लिया जाता है। अगर आप लोग सीएस ब्रांच के हो तो पूछ लेंगे, जैसे ये तीन की है, जैसे कैंडिडेट की है उसको मैंने इंक्लूड नहीं किया, वो नहीं पूछा जाता इतना, बट सुपर की भी पूछ लेते हैं। Super key is a set of an attribute which can uniquely identify a tuple. Super key is a superset of a candidate key. अब भाई देखो आप, अ, आइडेंटिफाई अ टपल तक बोल दोगे चलेगा, अब जैसी सेकंड लाइन बोलोगे ना इंटरव्यू फटाक से पूछ लेगा कैंडिडेट की भी बता दो। तो ध्यान रखना, बोल अगर कैंडिडेट की आती है, स्मार्ट बनना है, इंप्रेशन झाड़ना है तो कैंडिडेट की भी करके जाना, और सुपर की ये लास्ट वाली लाइन भी बोलनी है, है ना दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है difference between primary key and foreign key. भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट, सच्ची बता रहा हूँ, मैंने भी, अ, दो तीन इंटरव्यू दिए हैं, मुझसे भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, हर एक इंटरव्यू में पूछा गया है, इवन मेरे कॉलेज के एग्जाम्स होते थे उसमें भी ये क्वेश्चन आता था, टीचर वाइवा में भी पूछता था यार, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप पिछले interview experien देख लीजिए, मैंने अपने चैनल पर बहुत सारे interview experien डाल रखे हैं भाई, हर जगह पूछ रखा है। दस interview experien देखोगे तो छह या सात में पूछ रखा होगा ये क्वेश्चन। इसका भी लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों व्हाट इज इनहेरिटेंस। ऊप्स का फेवरेट क्वेश्चन। अगर आप ऊप्स मेंशन करते हो या बोलते हो कि सर मैंने ऊप्स कर रखी है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि इनहेरिटेंस होता क्या है। सिंपल वे में आंसर करना है, Inheritance in Java is a mechanism in which one object acquires all the properties and behaviors of a parent object. Simple तरीके से बोलना है भाई, ये ही डेफिनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what is encapsulation? Encapsulation in Java is a process of wrapping code and data together into a single unit. For example, a capsule which is mix of several medicine. दोस्तों मैं फिर से बता दूं, जब भी आप ऊप्स कंसेप्ट बता रहे हो तो भाई रियल लाइफ एग्जांपल भी जरूर रिलेट करके बता दीजिएगा। जैसे आप दे रहे हो a capsule which is mix of several medicine, पिछले में इनहेरिटेंस का कुछ रियल लाइफ एग्जांपल रिलेट करके दीजिए, क्योंकि OOPS concept without real life example is of no use. If you are using real life examples with OOPS then you are excellent. Question है दोस्तों, व्हाट इज कंस्ट्रक्टर? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ज्यादा पूछा जाता है। इसका आंसर है दोस्तों, a constructor is a block of code similar to the method. It is called when an, in, when an instance of the class is created. At the time of calling constructor, memory for the object is allocated in the memory. दोस्तों अगर आप और भी सिंपल लैंग्वेज में भी समझा सकते हो कंस्ट्रक्टर होता क्या है, नो प्रॉब्लम, बट ये आंसर भी परफेक्ट है, इसको आप बोल सकते हो। बट जैसे सिमिलर टू द मेथड, कभी-कभी इस क्वेश्चन के बाद सीधा नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, what is the difference between constructor and method, तो उसके लिए भी दोस्तों प्रिपेयर रहिएगा। दोस्तों नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, what are joins? Join clause is used to combine the record from two और मोर टेबल्स इन अ डेटाबेस। अब दोस्तों आप लोग सोच रहे हो भाई डिफरेंट टाइप्स ऑफ जॉइंट्स पूछेंगे नहीं। दोस्तों जॉइंट्स तो देखो पूछते हैं क्योंकि हमेशा कंफ्यूज होते हैं। लाइक आपसे पूछ लेंगे डिफरेंट जॉइंट्स क्या होते हैं, left join, right join, left outer join, हम लोग बता देंगे। बट, uh, कभी बहुत रेयर है कि नॉन सी एस ब्रांच से इन डेप्थ जाए, सी एस ब्रांच से जा सकते हैं, बट जॉइंट्स के बारे में आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। तो दोस्तों ये थे टॉप 15 क्वेश्चन जो हर एक इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, जो मैं लास्ट ईयर से मैंने जितने भी इंटरव्यू देखे दोस्तों मुझे 2-3 दिन लग गए Tech Mahindra की दूसरी वीडियो बनाने में, क्योंकि इन क्वेश्चन को मैंने बहुत जगह से पढ़ा, बात की, लाइक तो थोड़ा दोस्तों टाइम लग गया। दोस्तों एक बार फिर से बता दूं, Tech Mahindra का मैंने एक interview experien डाल दिया है यशवीर का, तो जाकर इसको जरूर देखिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।